Hi investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। इस एपिसोड में हम लोग देखेंगे कि P/E Ratio हम लोग कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बेसिकली आप लोग जानते होंगे कि P/E Ratio का इस्तेमाल ऐसे किया जाता है कि जब हाई पीई होता है तो वहां पे स्टॉक थोड़ा सा ओवर वैल्यूड हो जाता है, और जब स्टॉक की पीई लो होती है तो वहां पे हम लोग वैल्यू इन्वेस्टिंग कर सकते हैं और अच्छा प्राइस पा सकते हैं एसेट का, और वहां पे फिर वहां पे स्टॉक हम लोग का थोड़ा सा अंडर वैल्यूड है। तो ठीक है, अगर आप लोग ऐसे लेते हो तो अच्छी बात है, लेकिन हम लोग यहाँ पे बात करेंगे पूरे डिटेल में कि क्या मतलब होता है P/E Ratio का, कैसे कैलकुलेट करते हैं और उसको हम लोग कैसे पढ़ सकते हैं, इंटरप्रेट कैसे करेंगे। तो बेसिकली हम लोग का यही कंटेंट रहने वाला है। पहला हम लोग बात करेंगे कैलकुलेट कैसे करना है, फिर इंटरप्रेट कैसे करना है, उसको फिर हम लोग एक एग्जाम्पल से भी समझेंगे। लास्ट के दो टॉपिक जो है उसको आप अभी मत समझो, हम लोग जब टॉपिक को धीमे धीमे आगे लेके जाएंगे तो आप लोग बेसिकली समझ जाओगे कि यहाँ पे इसका क्या मतलब है। तो स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम क्षितिज राय है और आप लोग देख रहे हैं Finance With Rai. तो अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो के एंड तक अगर वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक भी जरूर दे देना। तो अब यहाँ पे पहले पॉइंट पे आते हैं कि how to calculate P ratio. P ratio को कैलकुलेट करने का बहुत ही सिंपल तरीका है। कैसे कर सकते हैं? यहाँ पे हम लोग को लेना है price per share. Price per share क्या होता है? सिंपल करंट मार्केट प्राइस, मतलब जो मार्केट में शेयर का भाव चल रहा है करंटली वो होता है। Earnings per share, earnings per share मतलब कि एक शेयर पे कितनी अर्निंग्स हैं। मान लेते हैं कंपनी की कुछ अर्निंग्स थी, अगर उसको हम लोग डिवाइड कर दें नेट प्रॉफिट को उसके आउटस्टैंडिंग अर्निंग से, तो बेसिकली आपका एक अमाउंट निकल के आएगा कि हर एक शेयर पे ये कंपनी इतना रुपए कमाती है। फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ पे देखा जाए हैप्पीएस्ट माइंड का, तो हैप्पीएस्ट माइंड पे आप लोग ईपीएस देखोगे ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ का, हर साल में यहाँ पे आप लोगों को दिख जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के नीचे कि ईपीएस यहाँ पे अभी 15.49 चल रहा है, मतलब हर शेयर पे ये 15.49 रुपीस कमा के आपको दे रहा है। तो बस ये सिंपल मतलब होता है अर्निंग्स पर शेयर का। कैसे कैलकुलेट करते हैं वो किसी और वीडियो में बात करेंगे, नहीं तो ये वाली वीडियो भी लंबी हो जाएगी हमारी। तो बेसिकली आप लोग को एक जस्ट पता चल गया होगा कि इसके अंदर क्या-क्या यूज होता है। तो आप लोग को यहाँ से थोड़ा बहुत आइडिया भी मिलना स्टार्ट हो जाएगा कि यहाँ पे किस हिसाब से हम लोग को पीई को देखना है। अब यहाँ पे अगर एग्जाम्पल वाइज देखा जाए तो हैप्पीएस्ट माइंड की करंट मार्केट प्राइस आपको मिलेगी 819 की या 819। हैप्पीएस्ट माइंड की अर्निंग्स पर शेयर देखोगे तो 15.49 की है, जो अभी आप देख चुके हो। अगर उसको eighteen point nine, eight hundred nineteen को अगर आप लोग डिवाइड करेंगे 15.49 से, तो आपकी पी आ जाएगी 52.8 की। अब स्क्रीनर पे जाओगे तो वहाँ 54 की दी है, तो वहाँ रियल टाइम इतना जल्दी जल्दी अपडेट नहीं होता है, तो इसलिए थोड़ा सा वहाँ पे ज्यादा है। अभी फिलहाल देखोगे तो करंटली आपकी पी यहाँ पे eighty two point, ए, 52.8 की है। तो ये तो बेसिक था कि कैलकुलेट कैसे करते हैं। अब आते हैं आगे, एग्जाम्पल को लेते हैं और एग्जाम्पल के साथ साथ हम लोग इंटरप्रेट करना भी सीखेंगे इसको।
अब मान लेते हैं कि हमारे पास एक कंपनी है जो कि कंपनी ए है, उसकी स्टॉक की पीई 10 है। अब स्टॉक की पीई 10 का क्या मतलब है कि वहां पे इसका जो करंट मार्केट प्राइस जो चल रहा है, मतलब अभी जो मार्केट के अंदर भाव चल रहा है वो अभी पैंतीस रुपया पर शेयर है, और इसका जो इसका ईपीएस है, अर्निंग पर शेयर जो है वो 3.5 का है। तो जब 35 को 3.5 से डिवाइड कर दोगे आप लोग, 35 को जब 3.5 से डिवाइड कर दोगे आप लोग, तो स्टॉक की पी ऑटोमेटिकली 10 की आ जाएगी। तो इसका मतलब क्या हुआ अब? तो इसका मतलब अगर हम लोग थ्योरेटिकल वे में समझे, मतलब एक बेसिक कंक्लूजन निकालना चाहें, तो आप मान लो कि आप लोग उस कंपनी, इसी कंपनी, कंपनी ए के आप लोग 100 शेयर्स खरीदे। अब 100 शेयर्स खरीदे पैंतीस रुपए के, तो आपका ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट हो जाएगा 3500 का, मतलब 3500 का, ठीक। तो अब क्योंकि अर्निंग पर शेयर आपकी 3.5 है, तो एक साल के अंदर अगर आप लोग देखो 3.5 इंटू हंड्रेड कर दोगे, मतलब 3.5 ईपीएस है आपका, और उसको सौ, 100 शेयर से अगर आप लोग डिवाइड मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपकी एक साल की जो अर्निंग होगी वो होगी 350, और आपने इन्वेस्ट किया है 3500। तो यहाँ से अगर आप लोग बेसिकली देखा जाए तो हम लोग एक कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि अगर अर्निंग्स चेंज नहीं होती है, ऐसा होता नहीं यूजुअली, लेकिन हम कह रहे हैं कि अगर अर्निंग्स चेंज नहीं होती हैं तो आपको इसी हिसाब से 10 साल लग जाएंगे कंपनी को आपका ओरिजिनल 3500 लौटाने में। क्यों? क्योंकि 3.5 ईपीएस है, 100 शेयर्स है आपके पास, तो 3.5 आपने मल्टीप्लाई किया 100 से, तो एक साल के अंदर आपको आया 350 रुपीज। आपका ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट था 3500। तो 10 साल आप लोग को लग जाएंगे ब्रेक, ब्रेक इवन करने पे, तो 10 साल बाद आपका ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट वापस आएगा। पर अगर हम लोग थोड़ा सा प्रैक्टिकल होकर सोचें तो कंपनी की अर्निंग्स कभी भी बराबर नहीं होती है, या तो वो ग्रो करती है या तो ये नीचे जाती है। अगर हम लोग थ्योरेटिकल वे में अगर इसको लें तो इसका मतलब तो फिर ये हो जाएगा ना कि अगर 2 की पीई है तो 2 साल के अंदर हमारा ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट हमको वापस मिल जाएगा और ये कंपनी ज्यादा बेटर हो जाएगी। और जो 40 का पीई है, जिसका 50 का पीई है, वो बहुत ज्यादा है, तो मतलब एक तरह से अगर अभी हम इन्वेस्ट कर रहे हैं उसके अंदर तो मतलब हो सकता है हम दादा परदादा बन जाए उतने साल में, 50 साल या 40 साल में ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट वो मेरा वापस लाके देगा। तो बेसिकली जो आपको मार्केट के अंदर बोला जाता है हाई पी स्टॉक्स इतने अच्छे नहीं है, लो पी स्टॉक अगर आप लोग ढूंढोगे तो वहां पे वैल्यू इन्वेस्टिंग हो जाएगी, तो वो बेसिकली आप लोग को पूरा गलत बोला गया है। ये सिर्फ आधी नॉलेज है, ये सिर्फ थ्योरेटिकल नॉलेज है। अगर इस बेसिस पे आप लोग मार्केट में काम करोगे तो इस हिसाब से पैसे आपके डूबने के चांसेस हैं, या कह सकते हो गंवाने के चांसेस हैं, या हो सकता है आप लोग रिटर्न ना कमाओ, कुछ भी हो सकता है। लेकिन इस आधे नॉलेज के साथ आप मार्केट में आगे नहीं बढ़ सकते हो। अब पूरी बात देखोगे, पूरी मतलब ओवरऑल, ओवरऑल पिक्चर देखोगे तो क्योंकि यहाँ पे कंपनी की अर्निंग सेम नहीं होती है, इसीलिए जो आपको 40 का पीई दिख रहा है उसके अंदर मोस्ट प्रोबेबली और हमेशा ही ऐसा होगा कि जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो एक तरह से सब्सटैंशियल गैम्बल ले रहे हैं, उसके अंदर वो मतलब उम्मीद लगा के बैठे हैं कि इसके यहाँ अर्निंग्स बढ़ेंगी तो इनके अर्निंग्स बढ़ने के हिसाब से इनके स्टॉक की पीई भी बढ़ी रही होगी।
तो बेसिकली कहने का मतलब अगर स्टॉक की, अगर स्टॉक की डिमांड ज़्यादा है तो उसके पीई भी ज़्यादा होने के चांसेस हो जाते हैं। बट बेसिकली ये जो डिमांड है वो आ रही है आपके अर्निंग से, मतलब कंपनी अर्निंग्स करने, उसके ज़्यादा अर्निंग करने के चांसेस ज़्यादा हैं, इसलिए वहाँ पे स्टॉक की पीई ज़्यादा है। और उसके अगेंस्ट में अगर दो की पीई देखोगे तो वो दो की पीई वहाँ पे हो सकता है इसलिए है क्योंकि वहाँ पे जो इन्वेस्टर्स हैं वो थोड़े से स्केप्टिकल हैं, थोड़े से डाउटफुल हैं, या मतलब कह सकते हो कि उनके अंदर थोड़ा सा शक है कि ये कंपनी आगे कमा पाएगी कि नहीं, तो इसलिए वहाँ पे आप लोग को दो का पीई मिल रहा है या तीन का पीई मिल रहा है या चार का मिल रहा है, तो इसलिए वहाँ पे आप लोग को लो पीई मिलता है। तो बेसिकली आप लोग ये जो सोचते हो कि हाई पी स्टॉक्स बेकार होते हैं, लो पी स्टॉक्स अच्छे होते हैं, ऐसा नहीं है। ऑल्दो आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने के साथ साथ आप लोग ये भी समझोगे कि हाई पी स्टॉक्स कब गिरते हैं और मतलब क्यों गिरते हैं। इसको आप एक चीज और एग्जांपल से समझ सकते हो कि मान लो कि एक कंपनी है जो हर साल दस परसेंट ग्रोथ करती है, तो ऑटोमेटिकली वहां पे स्टॉक की पी थोड़ी सी कम हो जाएगी। सेम कंपनी उसी इंडस्ट्री के अंदर मान लेते हैं कि एक साल दस परसेंट से की, दूसरे साल बीस परसेंट से, फिर तीस परसेंट से, तो उसी हिसाब से कंपनी की एक्सपेक्टेशंस भी बढ़ जाएंगी और वहां पे लोग थोड़ा सा उसके अंदर अर्निंग्स ग्रोथ की एक्सपेक्टेशन भी ज्यादा रखेंगे, इसलिए वो स्टॉक की पी आप लोग को थोड़ी सी ज्यादा मिल सकती है। तो ये डिफरेंस होता है आपका फोर्टी, अ, पी वाले स्टॉक में और टू पी वाले स्टॉक में। तो बेसिकली यहाँ पे देखा जाए तो जो स्लो ग्रोअर्स होते हैं, स्लो ग्रोअर्स, अ, में आप लोग उन कैटेगरी के स्टॉक्स डाल सकते हो जो बेसिकली आपके देश के जीडीपी या कंट्री के जीडीपी से स्लो ग्रो करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया की ग्रोथ अराउंड अभी सिक्स टू सेवन परसेंट है, तो वो कंपनीज जो सिक्स टू सेवन परसेंट के नीचे ग्रो कर रही हैं उसको आप लोग सक-, डाल सकते हो स्लो ग्रोअर्स में, तो उनकी पी थोड़ी सी, एवरेज पी थोड़ी सी कम रहेगी कंपेयर टू स्टॉलवर्ट। स्टॉलवर्ट वो कंपनी होती है जिनका पीई आप लोग को, अ, पी कह रहे हैं, जिनकी अर्निंग्स थोड़ा सा आप लोग या कह सकते हो कि ग्रोथ के रेट आप लोग थोड़ा सा जीडीपी से ज्यादा देखोगे, जैसे दस से बारह परसेंट वाले रेंज में। फिर आते हैं फास्ट ग्रोअर्स। फास्ट ग्रोअर की पीई सबसे ज्यादा होती है, जिनकी अर्निंग्स आप लोग देखोगे, अ, बीस परसेंट या थर्टी फाइव परसेंट या और भी ज्यादा हो सकती है, ये इनकी ग्रोथ रेट होती है। तो यहाँ पे आप लोग को इनका एवरेज पीई भी ज्यादा मिलेगी। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे तो नेक्स्ट पॉइंट है कि know what you are paying for. मतलब आपको जानना चाहिए कि अगर आप उस कंपनी को खरीद रहे हो, क्या पास्ट में भी उतना ही लोग ने पे किया है इस सेम अर्निंग्स पे या इसी तरह की सेम अर्निंग्स ग्रोथ पे या नहीं। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कि आज आप रिलायंस खरीदते हो, तो रिलायंस खरीद रहे हो तो आप लोगों को थोड़ा अगर पास्ट डेटा देख लो, इसका पास्ट की पीई देख लो, तो क्या ये पीई जस्टिफाई कर रही है कि आज जो अर्निंग्स है उसी तरह की पहले भी अर्निंग्स या उसी ग्रोथ पे पहले अर्निंग्स थी, तो क्या इसी पीई पे लोग खरीदे हैं या हम ही महंगा खरीद रहे हैं यहाँ पे। तो अगर ये चीज डिटरमाइन कर लेते हो तो ये आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल हो पाएगी।
क्योंकि अगर आप आज ज़्यादा पे कर रहे हो उसी तरह की अर्निंग्स के लिए तो चांसेस हैं कि कंपनी जो है वो मार्केट की एक्सपेक्टेशंस के साथ कीप अप ना कर पाए और वहां से आप लोग एक थोड़ा सा गिरावट में फंस जाओ। तो अगर आप लोगों को पास की हिस्टोरिकल डेटा लेना चाहते हो पी के, तो वो आप अपने ब्रोकर से मांगो तो वो भी दे देगा, नहीं तो आपके पास गूगल है, इंटरनेट है, अगर आप किसी स्टॉक की हिस्टोरिकल पी निकालना चाहोगे तो वो ईजिली आपको अवेलेबल हो जाएगी, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये पॉइंट आपको लेकिन ध्यान रखना है, a high P stock must have a high earnings, मतलब एक जो हाई पी स्टॉक है उसकी अर्निंग्स भी उसी हिसाब से ज़्यादा होनी चाहिए ताकि वो अपने हाई पी को जस्टिफाई कर पाए, नहीं तो मार्केट के अंदर आप लोग देखोगे कि उस स्टॉक के अंदर गिरावट मिलेगी ही मिलेगी। उस एग्जाम्पल के लिए हमारे पास एक रियल लाइफ एग्जाम्पल भी है जिसके बारे में हम लोग बार बार बात करते रहते हैं, सोना बी एल डब्ल्यू प्रिसिजन। तो अगर आप लोग जानते हो तो कंपनी एक समय पे 100 के पीई के पास पहुंच गई थी, बट क्योंकि कंपनी की अर्निंग्स उस हिसाब से नहीं थी कि मार्केट उसको जस्टिफाई कर पाए, कंपनी के कोई मतलब गलत कुछ भी नहीं था कंपनी में, सब चीज़ ठीक थी, कंपनी का बिजनेस अच्छा था, कंपनी का ऑपरेशन अच्छा था, बट वहां पे जो स्टॉक की पीई थी वो थोड़ी सी ज्यादा हो गई थी कंपनी की अर्निंग्स ग्रोथ से, कंपनी की सेल्स ग्रोथ से, और मार्केट ने जो एक्सपेक्ट किया था वो चीज़ डिलीवर नहीं कर पाई। इसलिए फिर उसके बाद यहाँ पे आप लोग देखोगे अभी फिलहाल ये 66 के पीई पे है और इसके अंदर एक भारी गिरावट आई है, मतलब एक अच्छी खासी हैवी फॉल आई है। एक चीज हम थोड़ा सा आप लोग को बताना यहाँ पे भूल गए, यहाँ पे आते हैं। तो ये जो चीज़ है इसको एक बार हम लोग रियल एग्जाम्पल से भी देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे देखोगे पावर ग्रिड जो है वो धीमे धीमे ग्रो करने वाली कंपनी है। यहाँ पे देखोगे तो इनकी सेल्स ग्रोथ सिर्फ 5.88 की है, तो अर्निंग्स ग्रोथ भी इससे थोड़ी सी कमी होगी और कंपनी की ग्रोथ रेट भी थोड़ी सी इससे कमी होगी, तो इसलिए स्टॉक की पी यहाँ पे देखोगे आप लोग 10 के आसपास है। फिर इससे थोड़ा ज्यादा देखोगे स्टॉलवर्ट के पास आओगे तो यहाँ पे देखोगे कि कंपनी थोड़ा सा मतलब, अ, 2 टाइम्स कह सकते हैं कि जीडीपी से ग्रो कर रही है या सेल्स ग्रोथ हो रही है यहाँ पे, और इसी हिसाब से कंपनी की मार्जिन वगैरह भी स्टेबल है, तो कह सकते हो कि अर्निंग्स ग्रोथ भी उसी हिसाब से है। तो इसकी स्टॉक की पी देखोगे 30 के आसपास की है। और इसी के साथ साथ अगर आप लोग सेल्स ग्रोथ देखो यहाँ पे 20% के आसपास, या जब मार्जिन बराबर है कंपनी की तो अर्निंग्स ग्रोथ भी उसी हिसाब से होगी, तो यहाँ पे स्टॉक की पी थोड़ी सी ज्यादा मिलेगी 54% के आसपास। तो इस हिसाब से आप लोग कह सकते हो कि यहाँ पे जो स्लो ग्रोअर्स है उनकी एवरेज पी थोड़ी सी कम होती है, स्टॉलवर्ट की थोड़ी स्लो ग्रोअर से ज्यादा होती है और फास्ट ग्रोअर की सबसे ज्यादा होती है। अब आते हैं अगले टॉपिक की तरफ जो कि है फ्यूचर अर्निंग्स। तो क्योंकि अभी तक आप लोग वीडियो जितना देखे हो उससे एक चीज आप लोग कंक्लूड कर ली होगी, तो स्टॉक की पी तभी ज्यादा होती है जब इन्वेस्टर्स, अ, गेस कर रहे होते हैं या गैम्बल कर रहे होते हैं कि फ्यूचर ग्रोथ्स या फ्यूचर अर्निंग्स कंपनी की ज्यादा होंगी। पर ये हम लोगों को कैसे पता चले कि फ्यूचर अर्निंग्स आगे बढ़ेंगी कि नहीं, तो ये बताना तो पास्ट डेटा देख के बिल्कुल भी मुश्किल है। और अगर मान लेते हैं कि मार्केट के अंदर कोई बैठा हुआ है, कोई बड़ा इन्वेस्टर बैठा हुआ है या कोई बड़ा ग्रुप बैठा हुआ है, वो मान लेते हैं कि कंपनी के ऊपर एक्सपेक्ट करता है कि इनके अर्निंग्स में 20% ग्रोथ आएगी, लेकिन कंपनी के अर्निंग्स में सिर्फ 12% या 15% ग्रोथ आएगी। तो वहां से थोड़े ही समय के लिए भले ही, लेकिन एक डिप जरूर देखने के लिए मिलेगा कंपनी में। तो ये सारी चीजें प्रॉब्लमेटिक हो जाती हैं। तो हम लोग घर बैठे-बैठे कैसे ये चीज हम लोग फोरसी करें या कैसे ये चीज एक्सपेक्ट करें कि कंपनी की ग्रोथ आगे चल के बढ़ेगी कि नहीं, तो उसके 5 बेसिक वेज हैं जिसको आप लोग एक तरह से नोट कर सकते हो और इसको इन फ्यूचर काम भी कर सकते हो। तो पहले चीज है रिडक्शन इन कॉस्ट। तो अगर कंपनी अपने कॉस्ट रिडक्शन करती है तो वहां पे आपको अर्निंग ग्रोथ मिल सकती है। ये चीजें आप लोग इजीली फॉलो कर सकते हो। तो हमने 5 बेसिक मेथड निकाले हैं जिसके पास आप जाके इजीली कंक्लूड कर सकते हो कि यहाँ पे फ्यूचर अर्निंग्स मिलेंगी कि नहीं हमें। अगर कंपनी के प्रोडक्ट के दाम बढ़ रहे हैं तो इससे कंपनी की मार्जिन बढ़ेगी, मार्जिन बढ़ेगी तो अल्टीमेटली फिर से अर्निंग्स बढ़ेंगी। और मतलब मान लेते हैं जैसे रिलायंस जैसे कंपनी है, आज अपने मार्केट में बहुत बड़ा मतलब इनका मार्केट शेयर है, तो और उस मार्केट के अंदर तो ग्रो कर नहीं सकते, तो इनको अब नए मार्केट में जाना पड़ेगा। नए मार्केट में जाए, वहां उतरे, वहां अपना कुछ नया प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करे, तो वहां से कंपनी की अर्निंग्स बढ़ सकती हैं। फिर मान लेते हैं कंपनी नए मार्केट में चली गई, तो थोड़ा सा एक बार को मान लेते हैं कि जो ओल्ड मार्केट है वो ग्रो कर गई over a period of time, तो जो पहले वाला प्रोडक्ट था उसको ओल्ड मार्केट के अंदर आके अगर कंपनी दोबारा बेच रही है तो वहां से फ्यूचर ग्रो, ग्रोथ मतलब हो सकती है, कंपनी की अर्निंग्स बढ़ सकती है। फिर लास्ट होता है जो लूजिंग ऑपरेशन। कुछ कुछ कंपनियों के पास ढेर सारे बिजनेसेस होते हैं, जैसे कि मान लो कि एक कंपनी है, उसके पास एक वो जूते भी बना रही है, वो बैग्स भी बना रही है। मान लो कि एक कंपनी जो जूता और बैग दोनों बना रही है, बैग वाले में उनको लॉसेस हो रहे हैं, तो अगर वो बैग वाला ऑपरेशन बंद करके सिर्फ जूते बेचे तो हो सकता है कि वो ज्यादा प्रॉफिटेबल हो जाए, और होगा भी, क्योंकि अगर वहां से लॉस हट जाएगा तो company automatically profit making company बन जाएगी, ज्यादा प्रॉफिट मेकिंग, तो वहां से फ्यूचर अर्निंग्स आ सकती है। तो ये 5 बेसिक मेट्रिक है जिसके हिसाब से आप लोग गेस कर सकते हो या फोरसी कर सकते हो कि कंपनी की फ्यूचर अर्निंग्स बढ़ने वाली हैं। और पीई की सिर्फ इतनी लिमिटेशन नहीं है। पीई को अगर आप लोग जानना चाहो कि मार्केट के अंदर फॉल कब आने वाला है, तो अगर आप लोग ज्यादा फोकस्ड हो मार्केट के अंदर, अगर आप लोग कंपनी को ढेर सारे कंपनीज को ट्रैक कर रहे हो, तो ढेर सारी अगर कंपनीज अगर आप ट्रैक करो तो उसके अगर आप लोग अर्निंग्स पे जाके देखोगे तो मान लो कि कंपनी की अर्निंग्स ग्रो नहीं कर रही बट उनके शेयर के प्राइसेस लगातार बढ़े जा रहे हैं, लगातार बढ़े जा रहे हैं। तो शेयर के प्राइसेस अगर लगातार बढ़ेंगे तो आपकी प्राइस टू अर्निंग रेशियो जो होता है, p/E Ratio जो होता है, वो भी बढ़ता जाएगा। फिर वहां से आप लोग एक कंक्लूड निकाल सकते हो, कंक्लूजन निकाल सकते हो कि मार्केट के अंदर थोड़ा सा करेक्शन होगा या डिप आएगी, या कह सकते हो कि मार्केट के अंदर क्रैश आने वाला है। ये सारी चीजें एक्चुअली में हुई हैं। जैसे यूएसए का 1973 और 74 वाला जो ड्रॉप आया था और फिर 1987 वाले ड्रॉप जो आया था, तो यहाँ पे बेसिकली हो क्या रहा था कि कंपनीज की अर्निंग्स नहीं बढ़ रही थी बट कंपनीज की प्राइस लगातार बढ़ी जा रही थी। तो यही चीज होता है हर मार्केट में सिनेरियो में। और यहाँ पे भी देखोगे अभी फिलहाल इंडिया के अंदर तो ये चीज रिलेट नहीं कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे अभी फिलहाल देखा जाए तो कंपनी की अर्निंग्स भी ग्रो कर रही हैं। यहाँ पे बेसिकली अभी जो फॉल आ रहा है वो बेसिकली बाहर के मार्केट से आ रहा है, मतलब ग्लोबल मार्केट से आ रहा है।
तो यहाँ पे अर्निंग्स बढ़ना तो नहीं रुकी हैं, बट एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा अर्निंग्स अगर देखा जाए तो वो नहीं आ रही हैं। तो यहाँ पे एक्सपेक्टेशन को बीट नहीं कर पा रही है अर्निंग्स, तो इसलिए थोड़ा बहुत यहाँ पे प्राइस रिडक्शन देखने को मिल रहा है, या कह सकते हो थोड़ा बहुत करेक्शन देखने को मिल रहा है। इसी के साथ साथ एक आखिरी एक आपको टिप दे जाएंगे, आप लोग को इंटरेस्ट रेट के साथ भी रिलेशन बता देते हैं फिर स्टॉक के पीई का, और उसके बाद वीडियो एंड करते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबी हो गई, 15 मिनट का ऑलरेडी हो चुका है। और अभी रिसेंटली हुआ है, अगर ये चीज़ आप लोग होते हुए भी देखे होगे तो ज़्यादा रिलेट कर पाओगे। जैसे कोविड टाइम में इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा ड्रॉप कर दिए गए थे ताकि लोग के अंदर बाइंग पावर आए, घर बैठे हुए थे लोग की नौकरी जा रही थी, तो ताकि उनकी बाइंग पावर बढ़ जाए, इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा घटा दिए गए। तो इंटरेस्ट रेट घटने से बॉन्ड मार्केट की जो अट्रैक्टिवनेस थी वो भी चली गई, क्योंकि इंटरेस्ट रेट वहाँ पे कम मिल रहा था। तो फिर इससे होता क्या है कि लोग का पैसा डायरेक्ट stock market में आने लगता है। तो फिर भले ही वहां पे कंपनी की अर्निंग्स बढ़े ना बढ़े, लोग खरीदते जाते हैं स्टॉक्स और स्टॉक की प्राइस बढ़ती जाती है, तो उससे ज्यादा फिर उससे मतलब प्राइस एक्सपेक्टेड से ज्यादा बढ़ जाती है, जो अभी के केस सिनेरियो में हुआ है। कोविड के टाइम पे इंटरेस्ट रेट कम किया गया, फिर वहां पे लोग स्टॉक बाय करने लगे। फिर अभी वाले सिचुएशन में हम लोग हैं जहां पे प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है अर्निंग्स के एक्सपेक्टेड ग्रोथ से, तो इसलिए यहाँ पे थोड़ा बहुत आप लोग डिप देख रहे हो। तो अगर ये सारी चीजें आप लोगों को समझने में अच्छा लगा, आप लोग को मेरे साथ मतलब ये डिस्कशन करने में अच्छा लगा, तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना। और मतलब इन फ्यूचर भी ऐसे ही ऐसे टॉपिक के साथ आते रहेंगे, अपना जितना भी ज्ञान है आप लोग के साथ सब शेयर करेंगे। बस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना। और नेक्स्ट सैटरडे को मिलेंगे, कुछ नया टॉपिक पर बात करेंगे। अभी के लिए चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना कैपिटल वगैरह सेफ रखना। Okay bye.